हेलो दोस्तों, आज हम static GK quiz for SSC CGL CHSL exam के आज स्टैटिक जीके करने वाले अस्सी क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आज का पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को बनी अंतिम सरकार में वित्तीय मंत्री कौन थे? तो इसका आंसर होगा लियाकत अली। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा देश हीरे का विश्व का अग्रणी अग्रणी उत्पादक है? तो इसका आंसर होगा कॉन्गो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान की प्रस्तावना में वर्णित हम भारत के लोग संविधान की निम्नलिखित विशेषता के निकटता निकटता से जुड़े हुए हैं। तो इसका आंसर होगा सॉवरेन स्टेट। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस उपग्रह को पृथ्वी के चारों ओर दी गई कक्षा में स्थापित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम गति कहलाती है? तो इसका आंसर होगा ऑर्बिट वेलोसिटी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेंट सेंट्रोयम साल्ट धातु आयन का ज्वाला रंग कैसा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेरिमोन्स रेड। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव शरीर में काउपर ग्रंथियां निम्नलिखित में से किस प्रणाली का एक भाग बनाती है? तो इसका आंसर होगा रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रिप्रोडक्टिव सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वेद वेदों पर एक महत्वपूर्ण टीकाकारक सयाना निम्नलिखित में से किस साम्राज्य से जुड़ा था? तो इसका आंसर होगा विजयनगर एम्पायर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने जमींदारों को उनके पुलिस कार्यों से मुक्त कर दिया?
कर दिया और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए एक नियमित पुलिस बल की स्थापना की। तो इसका आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आइज फजला जोकुल ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आइसलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद पिचहत्तर के अनुसार प्रधानमंत्री होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है अपॉइंटेड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाइड्रोजन परमाणु हाइड्रोजन परमाणुओं के लिए संतुलन दूरी क्या है? तो इसका आंसर होगा जीरो पॉइंट चौहत्तर एंगस्ट्रॉम, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सुरक्षा माचिस के निर्माण में किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा फास्फोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मसाले के रूप में प्रयुक्त होने वाली लौंग निम्नलिखित में किस पौधे का भाग प्राप्त होता है? तो इसका आंसर होगा फूल कलियां। ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया हुआ था, फूल कलियां इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पशुपात पशुपत संप्रदाय की मान्यताओं के अनुसार शिव पशु के स्वामी हैं। पशु का तात्पर्य यहाँ है, पशु से क्या तात्पर्य है? इसका करेक्ट आंसर होगा जीवा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंग्रेजों ने भारत के पूर्वी भागों भाग में सबसे पहले अपने कारखाने कहाँ खोले थे? तो इसका आंसर होगा ओडिशा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सुरंग फ्रांस और इटली को जोड़ती है? तो इसका आंसर होगा माउंट ब्लैंक टनल, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा एक विधि अधिकारी को महान्यायवादी के रूप में नियुक्त करने का प्रावधान करता है? तो इसका आंसर होगा आर्टिकल छिहत्तर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारक भूतल तनाव को प्रभावित करता है? तो इसका आंसर होगा नेचर ऑफ लिक्विड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नीचे दी गई सूची में से कौन सा तत्व कम, कमरे के तापमान पर तरल है? तो इसका आंसर होगा बोरीन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित जीवों में से कौन सा एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए के लिए दलहनी पौधों की जड़ों में निवास करता है? तो इसका आंसर होगा बैक्टीरिया, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तमिल व्याकरण संबंधी ग्रंथ है? तो इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर होगा तोलकापियम, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जब ईस्ट इंडिया कंपनी अस्तित्व में आई तब इंग्लैंड का शासन था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्टार्टस इसका करेक्ट आंसर होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस ग्रह को उसकी तरफ का ग्रह कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा यूरेनस, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बाल श्रम निषेध और विनियम विनियम अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वह दोलन क्या है जिसमें थरथराने वाला के नुकसान की भरपाई बाहरी स्रोतों की स्रोतों से ऊर्जा की आपूर्ति द्वारा की जाती है, जिसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा तो इसका आंसर होगा बनाए रख रखा दोलन, इसका करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर होगा हाइड्रोजन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन बायोगैस का घटक नहीं है? तो इसका आंसर होगा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
प्रसिद्ध नवकलेबारा उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में में से संबंधित है? नवकलेबारा इसका कौन से राज्य से संबंधित है? तो ये फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्यालय बंगाल में स्थित था। तो इसका आंसर होगा फोर्ट विलियम, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस ग्रह को पृथ्वी की का बहन ग्रह कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा वीनस, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत में सिविल सेवकों के लिए भारतीय संविधान में संवैधानिक सुरक्षा उपाय प्रदान किए गए हैं। तो इसका आंसर होगा आर्टिकल 311। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एसएचएम में विस्थापन के आगे वेग किस फ़ेज़ कोण से है? तो इसका आंसर होगा पाई बाई टू, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आवर्त तत्व का प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे बाहरी तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर होगा यूरेनियम, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में होता है अमरूद या अमरूद का फल? तो इसका आंसर होगा विटामिन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट की उपाधि मुअज्जम थी? तो इसका आंसर होगा बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तारीख शेर शाही के लेखक कौन थे? तो इसका आंसर होगा अब्बास सरवानी, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। घटना हीरो की वर्षा निम्नलिखित में से किस ग्रह पर होती है? तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ अबव। नेपच्यून, शनि ग्रह, अरुण, इन तीनों पर हीरो का वर्षा होती है। उपरोक्त सब इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान का अनुच्छेद अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने का अधिकार देता है? तो तीस होगा, इकतीस होगा या बत्तीस या तैंतीस, इनमें से कौन सा होगा? करेक्ट आंसर होगा हमारा तीस, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी तरंग वायुमंडल में मौजूद ओजोन परत द्वारा अवशोषित होती है? तो इसका आंसर होगा अल्ट्रावायलेट, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इलेक्ट्रॉन पथ के लिए अंडाकार कक्षाओं की शुरुआत करने करके बाहर बोहर के सिद्धांत को किसने संशोधित किया था? तो इसका आंसर होगा सैमफ्रोफील्ड, इसका करेक्ट आंसर होगा। सोमरफेल्ड इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि आयोडीन का भंडारण करती है? तो इसका आंसर होगा थायराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पार्थ महाभारत में निम्नलिखित में से किस पात्र का नाम था? पार्थ, तो इसका आंसर होगा अर्जुन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में पहली जनगणना किसके समय हुई थी? First census in India was conducted at the time of, तो इसका आंसर होगा लॉर्ड मायो। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सबसे पुराना ज्ञात खनिज जिक्रोन किस कल्प में पाया गया था? तो इसका आंसर होगा हेडियन, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस संशोधन को नगर पालिका अधिनियम के रूप में भी जाना जाता है? तीन प्रकार के नगर निकायों की स्थापना का प्रावधान करता है। तो इसका आंसर होगा सेवेंटी फोर अमेंडमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न किस निश्चित समय में किस पिंड द्वारा अवशोषित विकिरण ऊर्जा के अनुपात को उसी समय में उस पर आपतित कुल विकिरण ऊर्जा के अनुपात को हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा अवशोषण शक्ति, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा अवशोषण शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक विद्युतीय ऋणात्मक है? तो इसका आंसर होगा कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से रोग टीके द्वारा रोके जा सकते हैं? तो इसका आंसर होगा बोथ, यानी काली खांसी और पोलियो रोके जा सकते हैं टीके द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान का किशनगढ़ स्कूल निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर होगा पेंटिंग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। रोलेट एक्ट पारित होने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो इसका आंसर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्यों का अधिकतम कार्यकाल कितना होता है? तो इसका आंसर होगा थ्री ईयर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक साधारण लोलक के आवर्तकाल पर ताप वृद्धि का क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका आंसर होगा इट इंक्रीज. नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस विषैले गैसों विषैले गैस फलों को पकाने वाले एंजाइम के निर्माण में मदद करती है? तो इसका आंसर होगा एसिटिलीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बैक्टीरिया की खोज निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर होगा सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ए वी ल्यूवेन होयक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है किस युग को सरीसृप का युग कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा ए ऑप्शन मे मेसोजोइक इसका करेक्ट आंसर होगा, मेसोजोइक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। असहयोग आंदोलन कब स्थगित किया गया था? तो इसका आंसर होगा 1922 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस शहर में दोपहर के समय सूर्य की सीधी किरणें कभी नहीं पड़ती है? तो इसका आंसर होगा न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका आंसर होगा प्रेसिडेंट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
सौर कुकर को गर्मी गर्म करने के लिए सूर्य के प्रकाश का निम्नलिखित में से कौन सा भाग जिम्मेदार है? तो इसका आंसर होगा इंफ्रारेड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिक्रिया सूर्य से ऊर्जा विकिरण का मुख्य कारण है? तो इसका आंसर होगा फ्यूजन रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हाइड्रोजन एसिड निम्नलिखित में से किस शरीर के अंग में मौजूद है? तो इसका आंसर होगा स्टमक में मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कौन सी धाराएं मध्य मेटल के प्रवाह का कारण बनती है? तो इसका आंसर होगा कन्वेंशन करंट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। फतेहपुर सीकरी में इला इबादत खाना किसने बनवाया था? तो इसका आंसर होगा अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी वृद्ध गंगा के नाम से जानी जाती है? तो इसका आंसर होगा गोदावरी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक सी सी ए जी को कौन शपथ दिलाता है? तो इसका आंसर होगा प्रेसिडेंट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर का उपयोग इनमें से किसके प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर होगा एयर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। परमाणु विखंडन रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो इसका आंसर होगा एक्सीलेटर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। थाइमस नामक ग्रंथि से कौन सा हार्मोन उत्पन्न होता है? तो इसका आंसर होगा थाइम थाइमोसिन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन घुसपैठ वाले आग्नेय चट्टानें नहीं है? तो इसका आंसर होगा बेसाल्ट, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सबसे पहले दीन इलाही में शामिल हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बीरबल। शायद ये तो सभी को पता होगा कि बीरबल ने ही दीन इलाही धर्म अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
इनमें से किस यौगिक को वुड स्पिरिट के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा मेथेनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रदूषित वातावरण से निकलने वाले पार्टिकुलेट मैटर पीएम टेन को अक्सर किस प्रक्रिया के दौरान फिल्टर किया जाता है? तो इसका आंसर होगा स्नीजिंग। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्नीजिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पंजाब के निम्नलिखित में से किस शहर को रामदासपुर के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा अमृतसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने अरबिंदो को देशभक्ति के कवि, राष्ट्रवाद के पैगंबर और मानवता के प्रेम के रूप में वर्णित किया है? तो इसका आंसर होगा C R Das. Next question में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है? तो इसका आंसर होगा गोदावरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन राज्य का आवश्यक तत्व है? तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ अबव। सरकार, संप्रभुता और क्षेत्र उपरोक्त सभी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जब प्रकाश निर्वात से पानी में प्रवेश करता है तो प्रकाश की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अपरिवर्तित रहती है? जब प्रकाश की कोई किरण कोई किरण आ रही है जो हवा से पानी में जब प्रवेश करती है तो इसका ये विचलन हो जाता है। तो कौन सी चीज़ नहीं बदलती है? जब ये पानी के अंदर जाएगी तो कौन सी चीज़ अपरिवर्तित रहती है? तो इसका आंसर होगा फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कार्बन परमाणुओं के बीच दोहरे या तिहरे बंध वाले कार्बन के यौगिकों को हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा नन। नन इसका डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसके अधिक अत्यधिक स्राव से रक्तचाप बढ़ सकता है? तो इसका आंसर होगा थायरोक्सिन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मिर्जा गालिब निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो इसका आंसर होगा बहादुर शाह जफर, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। और ये आज का लास्ट का क्वेश्चन था। अगर भी आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब दी चैनल. आपको रोज़ Static Gk/Gs की क्लास मिलती रहेगी जो प्रीवियस ईयर एसएससी एग्जाम्स में पूछे गए हों, पूछे गए थे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे आपकी हर क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहे।